नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आप हमारी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि पोषण ट्रैकर ऐप का एक नया अपडेट आ चुका है और ये अपडेट है 11.9 का। यहाँ इस एरो वाले पे क्लिक करके आप इसका जो वर्जन है वो यहाँ से देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे 11.9 का ये अपडेट आ चुका है और इसमें आपको बता दूं कि जो आंगनबाड़ी वर्कर हैं उनका बैंक अकाउंट यहाँ पे मांगा जा रहा है। जैसे कि जो पोषण ट्रैकर ऐप है उसमें आपका जो बैंक अकाउंट है उसको लिंक किया जाएगा। आप सभी को मालूम होगा कि जब से पोषण ट्रैकर ऐप आया है तब से जो पोषण ट्रैकर ऐप की जो कार्य है उसी के अनुसार अब आप लोगों को यहाँ पे मानदेय दिया जाएगा। साथ ही साथ जो आप लोगों को प्रोत्साहन राशि देने की बात कही जा रही थी तो उसके लिए भी आपको पोषण ट्रैकर ऐप में अपना बैंक अकाउंट लिंक करना होगा। तो आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप पे जितने भी वर्क हैं उसको कंप्लीट करके रखिएगा। जैसे कि मानदेय जो है वो आपका पोषण ट्रैकर ऐप के हिसाब से ही दिया जाएगा, जैसा कि अपडेट आया हुआ है। अब आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट लिंक करना है। तो चलिए हम इसको यहाँ पे देखेंगे किस प्रकार से बैंक अकाउंट को लिंक करना है, कैसे उसमें सावधानी बरतनी है, क्या-क्या डिटेल्स भरनी है, पूरी जानकारी आप लोग को इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, जिन्होंने अभी तक 11.9 के अपडेट को अपडेट नहीं किया है उन, उन लोगों को यहाँ से प्ले स्टोर में आके इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेना है। यहाँ पे हम अपडेट कर रहे हैं, जब तक ये अपडेट हो रहा है तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए थोड़ा सा वक्त लगेगा, यहाँ पे आपका पोषण ट्रैकर ऐप एकदम जल्दी अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद आपको सारे प्रोसेस के बारे में बताते हैं। देखिए हमारा यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप अपडेट हो चुका है। अब इसको हम लोग सिंपली ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको बैंक अकाउंट कहाँ पे लिंक करना है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो थ्री डॉट का ऑप्शन है जिस पे अधिक लिखा हुआ है, इस पे आपको सिंपली टच कर देना है। टच जैसे ही करेंगे तो, तो यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट करने का एक ऑप्शन आ जाता है, जहाँ पर आंगनबाड़ी सेविका अपना प्रोफाइल अपडेट करती हैं। तो इसमें आपको अपना बैंक अकाउंट लिंक करना है, ये काम सेविका को करना है। और सहायिका के लिए अभी कोई अपडेट नहीं आया है, जैसे कि सहायिका के लिए भी आगे भविष्य में इसका अपडेट आ सकता है कि जो भी सहायिका हैं उनका बैंक अकाउंट यहाँ पे लिंक किया जाएगा। उसके बाद उनका जो मानदेय है, प्रोत्साहन राशि है, जो भी इस प्रकार की राशि है उनको यहाँ पे दी जाएगी। तो चलिए फिलहाल जो सेविका को बैंक अकाउंट लिंक करना है उसके बारे में आपको बताते हैं। इस प्रोफाइल अपडेट वाले पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट रहेगा, जैसे कि आपने Aadhaar number, date of birth, जीमेल आईडी, ये सारा चीज़ डाल के आप लोग यहाँ पे अपना प्रोफाइल अपडेट कर चुके हैं। तो यहाँ पे आप सिंपली क्या कीजिएगा, नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको बैंक अकाउंट का डिटेल्स यहाँ पे मांगा जा रहा है। तो आप सभी को अपना प्रोफाइल अपडेट कर लेना है, नहीं किए हैं तो प्रोफाइल अपडेट करने से क्या होगा कि जो आपकी जानकारी है वो विभाग के पास पहुंच जाएगी। जो आपका जो एक्सपीरियंस है वो कितने ईयर्स का है, आप कितने पढ़ी लिखी हैं, सारा चीज़ जानकारी विभाग के पास चला जाएगा। देखिए ये जितने भी अपडेट आ रहे हैं, जिस अपडेट के देखने के बाद अब यही लग रहा है कि जो भी सारा काम होगा वो पोषण ट्रैकर ऐप के हिसाब से ही आपको मानदेय हो या फिर प्रोत्साहन राशि हो वो दी जाएगी। देखिए अभी जो अपडेट आया है बैंक अकाउंट डालने का, तो यहाँ पे सिंपली आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स वाले पे क्लिक कर देना है। देखिए अभी क्लिक करने के बाद क्या हो रहा है, बैंक डिटेल्स नॉट फाउंड। तो यहाँ पे आपको कुछ पाँच से दस मिनट के लिए वेट कर लेना है। जैसे कि किसी किसी आंगनबाड़ी बहनों का यहाँ पे खुल ही नहीं रहा है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, थोड़ा सा वेट कर लेना है। वेट करने के बाद आपका जो इस प्रकार का डिटेल्स है वो ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाने के बाद अब आपको यहाँ पे पूरी सावधानी से अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स भरना है। जैसे कि जो भी आपका अकाउंट है, एस बी आई में है, चाहे सेंट्रल बैंक में हो या फिर कोई भी अकाउंट हो, आपको यहाँ पे सावधानी से डिटेल्स भरनी है। यहाँ पे देख सकते हैं पहला बता रहा है name as per bank account, तो आपका खाता जिस बैंक में है उस पर आपका जिस प्रकार से नाम रहेगा उसको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड डालना है। आईएफएससी कोड आपके बैंक अकाउंट में ही दिया रहता है। जैसे कि अगर आपका स्टेट बैंक का है तो आपका यहाँ पे लिखा रहेगा एस बी आई और जीरो जीरो करके रहेगा, उसके बाद जो कोड है उसको डाल देना है। और अगर आपका सेंट्रल बैंक में अकाउंट है तो आपको यहाँ पे सी बी I N O ऐसे करके आपका जो आईएफएससी कोड है उसको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे है बैंक नेम, यानी आपका जो खाता है वो किस बैंक में है वो आप यहाँ पे आईएफएससी कोड जैसे ही डालेंगे और यहाँ पे जो सर्च वाला ऑप्शन है इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका बैंक अकाउंट नाम ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। आपको सिर्फ आ, सर्च कर देना है। आईएफएससी कोड डालने के बाद बैंक का जो नाम है वो यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है बैंक अकाउंट नंबर और दूसरा है कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर। तो ये जो दो कैटेगरी है यहाँ पे आपको आ, दोनों कैटेगरी में जो आपका बैंक अकाउंट नंबर है पहले यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट नंबर डाल देना है, फिर उसके बाद सेम टू सेम जैसा आपका बैंक अकाउंट नंबर इसमें डाला रहेगा फिर उसी प्रकार इसमें भी आपको वही नंबर डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे सबमिट वाले जो ऑप्शन है उस पर सबमिट कर देना है। जैसे कि अभी यहाँ पे कोई ये नहीं बताया गया है कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो मानदेय वाला बैंक अकाउंट डालना है या फिर जो पोषाहार वाला बैंक अकाउंट है उसको डालना है। तो अभी के लिए आप आप लोग थोड़ा सा वेट कर लीजिए, अभी और कोई नया अपडेट आता है उसके बाद आप लोग इस बैंक अकाउंट का जो डिटेल्स है उसको भरिएगा। और भरते समय अगर कोई भी गलती हो जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं एक एडिट करने का जो ऑप्शन है कि यहाँ से आप लोग फिर से उसको चेंज कर सकते हैं। कोई भी अगर गलती होती है आपसे तो आप यहाँ से उस बैंक अकाउंट का डिटेल्स भी चेंज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अभी ये ऑप्शन आया हुआ है और इसके बाद कोई नया अपडेट आता है तो इसके बारे में हम आपको इसी चैनल के माध्यम से आपको ज़रूर जानकारी पहुंचाएंगे। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आपको कोई भी इससे रिलेटेड कमेंट हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।